गुड मॉर्णिंग गाईज, वेलकम टो आर चानल गैलावेंड मेडिक्स तो आज हम एक नया डेस्टिनेशन पे जा रहे हैं जिसका नाम है डेरास नेचर कैम डेरास नेचर कैम भोवनिश्वर्श चे 25 किलोमेटर दूर है पिछली बार हम लोग गई थे जुमका डेम, डेरास डेम उसके नजदीक है जुमका के जो वीडियो है हम उसको डेस्क्रिप्शन लिंक में लिंक दे देंगे, आप जाके वो वीडियो भी देख सकते हैं तो लेट्स गो पिछाए में जाए में लिए जाए पिने के लिए पहले चाए पिएगे और फिर चलेंगे और इस दिरेक्शन अगोई ना जाए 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 तो गेट के अंदर जाते ही आपको एक कच्चे सडक से आगे जाना है और यहीं से जंगल शुरू हो जाता है यह पूरा इला का चंदका जंगल बोला जाता ही एरिया को और यहां पर मतलब जब आप एंट्री लेंगे उसके बाद ही आपको जहरना का आवाज भी सुनाई देगा तो जैसे के आप देख सकते हैं पूरा शामने पहाड है उसके नीचे डैम सुरू हो जाता है और डैम के बाद वो जो डैम का पानी है रिजर्व वाटर है वो आके यहां पर नीचे वाले एरियाज में डिस्ट्रिबुट होता है तो फाइनली हम लोग डैम के पास आ चुके हैं यह जो सामने आप रस्ता देख रहे हैं यह रस्ता देरास नेचर क्याम के तरफ जा रहा है जहां पर उडिसा एको टूरिज्म में डिफरेंट कॉर्टेजिस एविलेबल है नाइट स्टे के लिए तो एको टूरिज्म था यह आफ गहें जञ constrained साफारी कई अभी अवEd chemicals कर सकते हैं जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहां पर कुसलों कर रहे हैं और फिसिंग से हिह उनकी रोजी रोटी चलती है वोज़ा करना मत्छा दृचा आधनां क्लभव कर सकते हैं नहीं है not अत्छा तो यह जो आपके सामने वाले रस्ता है वो जो नीचे जा रहा है ना यह रस्ता एक्छली जंगल के और जा रहा है जो लोग जंगल सफारी करना चाहते हैं और यह सामने वाला रस्ता नीचे जा रहा है यह रस्ता जा रहा है टोवार्ज कोटेजस तूवार्ज नेचर कैम जिसमें आपको नाइट स्टे का एवेलीबिलिटी है इस कोटेजस अवैलेबल है यहां पर अभी हम लोग जाएंगे नेचर केम के ओर और देखते हैं वहीं पर नेचर केम कोटेजिस केसे हैं आप यहां पर देख सकते हैं आप लिखा है नेचर काप डेरास तो यहीं पर जो गेट है उसके अंदर पूरा कोटेज़ आप देख सकते हैं यहाँ जीस कास देख सकते हैं हम लोग अभी बॉटिंग एरिया पे आगेikk आ गए यहां पर एक पर लगा हुआ है अप देक सकते हैं आप देख सकते हैं थर्टी मिनट्स के लिए एराउंड नाइन हंड़े तो ये था हमारा देट्रिप टू डेराशन अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक और शेर कीजिए और हमारे कनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए